Hello guys, welcome to Pharmaease quick revision channel, let's make it easy. तो इस वाले में मैंने पीछे कवर करवा दिया था क्लोराइड का लिमिट टेस्ट, अब इसमें मैं कवर करवाने वाला हूँ आयरन का लिमिट टेस्ट। तो इसमें क्या करना होगा, सिंपल है, आपको कोई भी आयरन आयन लेना है, लाइक आपका जो एफ ई टू प्लस होता है वो होता है आपका फेरस आयन, ठीक है। Based on the reaction between ferrous ion, और फेरस आयन को किसके साथ रिएक्ट करवाते हैं हम, थायोग्लाइकोलिक एसिड। वो एक्चुअल में अमोनिया थायोग्लाइकोलिक एसिड होता है। इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ ऐसा होता है, सिंपल इसको याद करने का स्ट्रक्चर सिंपल है, बस आपको लिखना है बस एस एच, ठीक है। एस एच के बाद इसके लेफ्ट हैंड साइड में बस आपको सी एच टू लिखना है और जो सी के सी के साथ आपको एक ऑक्सिलिक एसिड बना देना है, ठीक है। तो ये है आपका थायोग्लाइकोलिक ग्लाइकोलिक एसिड। तो I hope आपको ये याद हो गया होगा। तो इसको हम क्या करेंगे, तो आपका जो आयरन होता है उसको आपको रिएक्ट करवाना है थायोग्लाइकोलिक एसिड के साथ in the presence of citric acid. तो इसको याद कैसे करोगे, सपोज एक आयरन है और उसमें रस्टिंग लग गया है, ठीक है। तो आयरन में रस्टिंग लगाने के हटाने के लिए हमें सिट्रिक एसिड का यूज़ करेंगे। तो I hope ferric ferrous ferric iron और सिट्रिक वाला तो क्लियर हो गया होगा। बस आपको याद करना है वो थायोग्लाइकोलिक एसिड याद करना है, और इसका स्ट्रक्चर बहुत ईजिली मैंने आपको याद दिलवा दिया। तो जब ये रिएक्ट करेगा तो वो कुछ ऐसा शो होगा। तो ये दो हम इसलिए लेंगे क्योंकि एफ ई का जो ऑक्सीडेशन स्टेट होता है वो टू होता है, इसलिए जो भी ये थायोग्लाइकोलिक एसिड था, थायोग्लाइकोलिक एसिड, वो क्वांटिटी इसकी दो लेनी पड़ेगी ताकि ये अच्छे से रिएक्ट हो जाए इन दोनों इसके साथ, और प्लस में टू हाइड्रोजन रिलीज़ हो जाएगा यहाँ से। तो ये जो बनेगा, ये जो कॉम्प्लेक्स बनेगा वो होगा फेरस थायोग्लाइकोलेट कॉम्प्लेक्स बनेगा, चिलेट की तरह यूज़ होगा, ठीक है। ये कौन से कलर का होगा, पेल पिंक कलर का होगा या तो डीप रेडिश पर्पल कलर का भी हो सकता है। तो नीचे आते हैं हम F E two plus plus two. अब इसको मैं अच्छे से एक बार दिखा देता हूँ। ये नीचे इसी मतलब ऊपर वाले का ये नीचे, पर इसमें हो क्या रहा है अच्छे से याद कैसे कर सकते हो। जब ये रिएक्ट करेगा तो इस वाले स्ट्रक्चर को एक बार ये बनाना है, उसके बाद इसी का अपोजिट करके बना देना है, ठीक है। तो जब आप ये अपोजिट करके बना दोगे, इसका जो लास्ट में हाइड्रोजन है, जो सी ओ ओ एच है, उसमें जो हाइड्रोजन है वो वो बस हट जाएगा और बाकी उसके जगह पे क्या जुड़ जाएगा, F E plus F E जुड़ जाएगा, ठीक है। इसलिए इसको ये लिखा जाता है। तो इसको बनाते कैसे, पहले इनका रोल समझ लेते। थायोग्लाइकोलिक एसिड का रोल क्या होता है। तो थायोग्लाइकोलिक एसिड इसमें इसलिए ऐड करा जाता है, जो आपका मान लो जो आयरन है एफ ई थ्री मतलब फेरिक है, वो किस में कन्वर्ट हो जाए, एफ फेरस में कन्वर्ट हो जाए, एफ ई टू प्लस में कन्वर्ट हो जाए। प्लस ये जो कन्वर्ट होगा तो इसमें जो भी यूज़ होंगे, जो भी एस थे, एस एच था, I hope आपको दिख रहा होगा यहाँ पे जो एस एच था, मैंने आपको बताया था एस एच, फिर सी एस टू होता है, फिर नीचे सी डबल ओ एच होता है। तो ये जो ये वाला जो एच होगा वो रिमूव हो जाएगा यहाँ से, जब फेरस को फेरिक में कन्वर्ट करा जाता है, आई मीन फेरिक को फेरस में कन्वर्ट करा जाता है, तो वो वाला एच रिमूव हो जाता है। तो I hope यहाँ पे आपको दिख गया होगा, एस के बगल में एच नहीं है और दो कंपाउंड आपस में बॉन्ड बना लिया।
सेकेंड है आपका citric acid in the form soluble unstable complex with iron. तो ये जो फॉर्म करता है वो कॉम्प्लेक्स, मतलब सिट्रिक एसिड ये काम करता है, जो भी थायोग्लाइकोलिक एसिड करे आयरन के साथ रिएक्ट, तो वो एक क्या बना ले, कॉम्प्लेक्स बना ले, मतलब दोनों सॉल्यूबल ना हो। Ammonia it prevent the PPT by ammonium thioglycolic, जो थायोग्लाइकोलिक है उसके साथ आयरन डिजॉल्व ना हो जाए, उसमें बस एक कॉम्प्लेक्स बना के ही रखे, ताकि हम फर्दर स्टेप मतलब अच्छे से हमारा एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो जाए। और अगर डिजॉल्व हो जाएगा तो सक्सेसफुल एक्सपेरिमेंट नहीं हो पाएगा। इसलिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, सिट्रिक एसिड को उसमें ऐड करते हैं, ताकि क्या हो सके, हाँ, एक सॉल्यूबल कॉम्प्लेक्स ही रहे, मिक्स ना हो जाए। थर्ड है आपका अमोनिया सॉल्यूशन। ये क्यों डाला जाता है, ताकि जो सॉल्यूशन है उसमें अल्कलाइन मीडियम बना सके हम, और जो कलर हो वो ईजिली फॉर्म हो जाए, ठीक है। जो इसको याद करने का तरीका मैंने आपको बता दिया। सपोज़ करो एक आयरन है और उसमें रस्टिंग लग रहा है, तो रस्टिंग लगने के लिए हमें उसको यूज़ करना पड़ेगा नींबू। नींबू में क्या होता है, सिट्रिक एसिड होता है। तो आयरन से आपको याद हो गया होगा आई होप एफ ई, अगर एफ ई थ्री प्लस होगा तो वो एफ ई टू प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा थायोग्लाइकोलिक एसिड की वजह से। और जो रस्टिंग होगा वो रिमूव कैसे होगा, नींबू की वजह से, और नींबू में क्या प्रेजेंट होता है, सिट्रिक एसिड। तो ये समझ में आ गया होगा। अब इसका प्रोसीजर हम देख लेते हैं एक बार। तो इसमें स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ पानी में आपको क्या डिजोल्व करना है, आ, अपना जो टेस्ट सॉल्यूशन है उसके लिए पाउडर डिजोल्व करना है जिसमें भी इम्प्योरिटी प्रेजेंट है। सेकंड है आपका 40 एम एल मेकअप करना है पानी को, और उसमें दो एम एल सिट्रिक एसिड डालना है weight by volume. Fourth step आपका करना है उसमें अमोनिया यूज़ करना है टू मेक अल्कलीन सॉल्यूशन बनाने के लिए। फिफ्थ है आपका 50 एम एल वापस से उसको एडजस्ट कर देना है, वॉल्यूम मेकअप कर देना है और उसको 5 मिनट तक दूर रख देना है। और जो स्टैंडर्ड होगा वो स्टैंडर्ड कुछ ऐसा बनेगा, कैसे बनाना है स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को, 0.172 ग्राम और फेरिक अमोनियम सल्फेट डिसॉल्व करना है 10 M L H two S O four के साथ, किसमें, 100 एम एल पानी में। तो उसका 50 एम एल निकालो, फिर इसका 50 एम एल और उसका 50 एम एल। 5 मिनट के बाद कंपैरिजन चेक करना है कलर उनका। कलर इनका क्या होता है मैंने आपको बताया, pale pink to deep blue purple. तो दोनों का अगर कलर सेम होगा तो पास हो जाएगा, और अगर कलर थोड़ा सा डार्क हो जाएगा टेस्ट का तो फेल हो जाएगा, ठीक है। तो बस यही था।